तो गाइस कैसा हो जब आपकी जानकारी के बिना, आपकी परमिशन के बिना, आपको पता भी नहीं हो, आप अनकॉन्शियसली, ठीक है, बहुत सी ऐसी चीज़ें हो रही हैं आपकी आंखों के सामने जो आप देख नहीं पा रहे हैं, ठीक है, आपके सामने, मेरे सामने। और हर वो इंसान जो SOCIAL MEDIA या इंटरनेट पर कुछ भी इस्तेमाल करता है, जो कि most of the people, 50% of the population आज हमारी यूज़ करती हैं, ठीक है, तो किस तरीके से आपकी परमिशन के बिना अगर कोई जायंट टेक्नोलॉजी कंपनीज बिलियंस और मिलियंस डॉलर्स कमा रही हैं, ठीक है, और आपको उसका नुकसान ही हो रहा है, ठीक है, आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, आपका पैसा जा रहा है, आपका टाइम जा रहा है, आपकी पीस ऑफ माइंड जा रहा है, आपका सोशल नेचर खत्म होता जा रहा है, आप आइसोलेटेड होते जा रहे हो, एलिनेटेड होते होते जा रहे हो, ठीक है। बहुत सारी ऐसी थ्योरीज है जो आज इन इस Social Dilemma को जानने के बाद आपको सच में प्रूफ होती हुई दिखाई देंगी, ठीक है, और इसका मैं प्रूफ दूंगा आपको आगे जा करके। बस देखें इसको, Social Dilemma क्या है ये ये एक नेटफ्लिक्स पर डॉक्यू Documentary है, और हम कहें स्पेशली डॉक्यू ड्रामा अगर हम इसको कहें कि how tech giants make money from us. हाँ, Tech giants को एक्सपोज करने का काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लिया गया बाय दी ये जो Social Dilemma है, ठीक है। काफ़ी सारे बड़े बड़े सीईओज, ठीक है, को फाउंडर्स, प्रेसिडेंट्स, ठीक है, टेक्निकल हेड्स जो बड़ी बड़ी कंपनीज में रह चुके हैं, गूगल, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ठीक है, स्नैपचैट, और जितने भी जितने भी Tech giants हैं आजकल आज के, ठीक है, उन सब का इंटरव्यू का रिकॉर्ड है यहाँ पर, ठीक है, उससे मिलकर के बनाई है The Social Dilemma. और इसमें एक छोटी सी थोड़ी सी स्टोरी भी बताई एक फैमिली की, उसके बारे में मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये वाला एक स्टेटमेंट है, nothing vast enters the life of mortals without a curse. ये सोफोक्लस का है, ये आपको आगे प्रूफ होता हुआ दिखाई देगा जैसे जैसे मैं आपको आगे बताता जाऊंगा कि कुछ भी जो अमर होते हैं उनके लाइफ में बिना कोई कर्ज के, ठीक है, कुछ बड़ी चीज़ एंटर नहीं कर जाती है, और ये वही बड़ी चीज़ है, ठीक है। क्या ये कर्ज है गाइस? और इसको सुनने के बाद तो डेफिनेटली आप इसको कर्ज ही मानोगे, ठीक है, हाँ, कर्ज ही मानोगे जितना हो सके। देखो अब यहाँ पर आ, सबसे पहली बात क्या आती है, वो बात ये है, what they actually are fighting for, competing for, लड़ क्यों रहे हैं, इतना कंपटीशन आ क्यों रहा है, सबसे बड़ी बात तो ये आती है। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर नोट करो, अटेंशन, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात अटेंशन, ठीक है, ये पॉइंट नोट करें। They are actually competing for our attention, ठीक है, यानी कि हमारे अटेंशन को पाने के लिए वो कंपटीशन कर रहे हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा मैटर क्या करता है इस चीज़ में, आपका अटेंशन, मेरा अटेंशन, हर उस यूज़र का अटेंशन। अभी यूज़र को मैं वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि इसके बारे में आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। आपका अटेंशन मेरे अटेंशन के लिए कम्पीट कर रहे हैं इतना ज़्यादा।
We are the product. आज हम प्रोडक्ट बन चुके हैं, हमारा अटेंशन प्रोडक्ट बन चुका है, जिसको ये लोग एडवर्टाइजर को सोल्व कर देते हैं, ठीक है। कितनी बड़ी बात है ये। So if you are not paying for the product, अगर आप प्रोडक्ट नहीं खरीदोगे, खरीदोगे तो आपको प्रोडक्ट बना दिया जाएगा आज के ज़माने में। आज के इस Tech giants और ये जो Social Dilemma है ये इसी चीज़ को लेकर के है, ठीक है। It's the gradual slight imperceptible change in your own behaviour and perception that is the product. ये आपको मैनिपुलेट करेंगे, ये आपको परसुएट करेंगे, किस तरीके से आपका बिहेवियर चेंज होगा, परसेप्शन किसी चीज़ के प्रति चेंज होता जाएगा, ये वो सब जो है कैलकुलेटेड वे में, अ, जो, अ, कंट्रोल, कंट्रोल करते रहेंगे। उनका आपका अलग से ही एक वर्चुअल, अ, इंसाइट बना रखा है उन्होंने, जिससे आपको ये मैनिपुलेट करेंगे आगे जा करके, ठीक है। And that is the product. तो भी तो ये अपना, ये आपका वो प्रोडक्ट को लेकर के एडवर्टाइजर को सोल्व करेंगे, जिससे आपका मार्केट चॉइस डिसाइड होगा, ठीक। Overall they sell certainty, certainty खत्म हो जाएगी आपकी गाइस, सर्टेनिटी सेल कर देंगे आपकी, ये आपके पास कोई चॉइस रहेगी ही नहीं, ठीक है। अब जो ये बताएंगे वो आपको देखना पड़ेगा। You have to a great prediction, इसका मतलब क्या है, you have to a great prediction, क्योंकि ब्र-, क्योंकि ग्रेट प्रेडिक्शन ही जो होते हैं वो एक इंपेरेटिव को लीड करता है, वो होता है आपका डाटा, ठीक है। डाटा अगर आपके पास है तो you will be a great predictor for all the time. Data इकट्ठा करता जाओ, प्रेडिक्शन और बूस्ट करता जाओ अपना, तो ये मंत्र होता है इनका, जितने भी Tech giants होते हैं, जितनी बड़ी कंपनीज होती हैं। There are a lot of experts जो कि आए थे यहाँ पर, पी एच डी और पी एच डीज, ठीक है, डाटा साइंटिस्ट, कंप्यूटर साइंटिस्ट, इनके बारे में आगे बताऊंगा मैं आपको, मैंने उनकी इमेजेस लगाई है, आगे देखेंगे हम, ठीक है। ये कहते हैं कि आजकल का ये जो मार्केट है, एक मार्केट क्या होता है आपका ऑयल फ्यूचर्स वाला मार्केट, मैंने आपको काफ़ी बार समझाया ऑयल फ्यूचर्स का, जिसमें हम ट्रेड फ्यूचर के लिए करते हैं, डिलीवरी बाद में लेते हैं, ठीक है। तो आज का जो मार्केट है वो हमको ट्रेड ह्यूमन फ्यूचर्स में कर करके दे रहा है, ठीक है। हम जो ऑयल फ्यूचर्स के, अ, का जो मॉडल है उसको हम ह्यूमन फ्यूचर्स के मार्केट पे ला करके उस स्केल पर हम आज का जो मार्केट है वो बनता जा रहा है, ये बात कहते हैं यहाँ के जो एक्सपर्ट्स आए थे इस, इस Documentary के अंदर। Every minute single action of your, जिसको केयरफुली मॉनिटर किया जा रहा है और रिकॉर्ड किया जा रहा है, exactly what image you stop and what image you look at and how long you took it. Guys most important बात बता रहा हूँ मैं, कि क्या चीज़ आप देख रहे हो और, अ, कितनी देर तक उसको देख रहे हो, ये भी रिकॉर्ड हो रहा है। यहाँ पर मैं आपको प्रूफ देता हूँ, ये एक इमेज है, यहाँ पर आप अगर आप इसको स्क्रॉल डाउन करते जाओगे तो उनके पास इस चीज़ का इंगेजमेंट टाइम बढ़ जाएगा। क्या इंगेजमेंट टाइम बढ़ जाएगा आगे जा कर के ये इसी इंगेजमेंट टाइम को, अ, इस्तेमाल करके आपको, जब आप यूज़ नहीं करते हो मोस्ट ऑफ द टाइम अपना मोबाइल, ये आपको नोटिफिकेशन सेंड करेंगे।
ये आपको आपका जो चॉइस है, जो आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया, ये टाइम जो आपने यहाँ पर पुट किया, ये इंगेजमेंट टाइम, ये बताएगा उनको कि आपकी चॉइस क्या है, आपके लिए मैटर क्या करता है, आपको इंगेज क्या चीज़ करती है, क्या कंटेंट है वो, ठीक है। तो वो चीज़ आपको उसका नोटिफिकेशन आएगा, आपको उसके एडवर्टाइजमेंट दिखेंगे, आपको उसके रिकमेंडेशन दिखेंगे हर जगह। तो स्क्रॉल डाउन करते वक्त भी, चाहे वो कोई भी ऐप हो, हम तो ज़्यादा करते ही हैं, आपको इस चीज़ का प्रूफ भी देंगे कि हम जो है क्यों बेसिकली बना रहे हैं ये वीडियो, इन द एंड आपको पता चलेगा। तो याद रखना, क्या आप देख रहे हो, कितनी देर तक देख रहे हो, ये सब रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। और ये टोटली एक्सपोज्ड है, सबको पता है, ओपन में है ये बात, फिर भी करते हैं लोग, ठीक है। तो मिस्टेक्स किसकी है हमको ये समझना है। This is what I want to explain you. ये क्या है गाइज, ये बेसिकली आपका एक अवतार लाइक जो वुडो डोल लाइक मॉडल जिसको ये बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपकी ही एक वर्चुअल वर्चुअल वर्चुअलिटी और एक ह्यूमन लाइक फिगर हम वहाँ पर भी जाकर के बना देंगे, जो कि आपके चॉइसेस से ड्राइव करता होगा, जिसमें आपके बिहेवियर सिम्टम्स होंगे, और वो बेसिकली इसको मैनिपुलेट करेंगे, जो अल्टीमेटली, क्योंकि आप कनेक्ट हो मोबाइल से, इंटरनेट से, social media से, जो कि अब आप जो देखोगे आपके दिमाग में वही जाएगा बार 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 बार, ठीक है। और आपको ये वही दिखाएंगे बार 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 बार, ठीक। और इससे होगा क्या, इससे होगा गाइस, ये इससे क्या चाह रहे हैं, they are making better and better and better prediction. जितना भी ज़्यादा आप इनको इन्वॉल्व करोगे उतने ही ज़्यादा प्रेडिक्शन ये कर पाएंगे आपके ऊपर, ठीक है। And about what we are gonna do and who we are, ठीक है, हम क्या करना चाह रहे हैं और हम कौन हैं, एक्चुअली हम कौन हैं और हम क्या करना चाह रहे हैं, ये सब का बहुत बेटर एंड बेटर और बेस्ट प्रेडिक्शन कर पाते हैं इन चीज़ को लेकर के, ठीक है। तो ये बेसिकली सिंबलाइज करके इस सीरीज, इस वाली जो Documentary में बताया गया, ठीक है। इस तरीके का कुछ अगर हम इसमें सिंबलाइज करके बताया गया कि किस तरीके से हमको बेसिकली साइकोलॉजिकल हैक किया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से कंट्रोल किया जा रहा है, ठीक है, जो भी हर यूज़र है उसको। इंगेजमेंट मैंने आपको पहले समझाया था कितना इंगेज हो पा रहे हो आप और कितने देर तक इंगेज रह पा रहे हो इसके बारे में। चलिए इसके बारे में आपको फिर समझाता हूँ मैं, अभी थोड़ी देर रुके। उसके पहले आप एक चीज़ समझे, डाटा, डाटा करते क्या है इस डाटे का, ये इस डाटा का ये करता क्या है, करते क्या है ये लोग, ये टेक जाइंट जितने भी हैं डाटा को इकट्ठा करके करते क्या है वो हमको पता लगाना है, वो भी एक्सपोज्ड है गाइस। देखो, they build models that predict our actions and whoever has best model wins, ठीक। आपका डाटा ले जा करके ये बनाएंगे उससे मॉडल्स, ये मॉडल्स बना रहे हैं उससे, ठीक है। अब उससे प्रेडिक्ट करेंगे आपके एक्शंस, और जिसका मॉडल सबसे अच्छा होगा वो जीत जाएगा रेस, वो आपका डाटा लेकर के जाएगा, सिंपल सी बात। आज तक जितनी चीज़ें आपने इंटरनेट पर करी हैं, आपने जितनी चीज़ें आज तक इंटरनेट पर करी, all things we have done टिल नाउ पूरा डाटा कलेक्ट करते हैं, हेल्ड करते हैं और एक बहुत ही बड़ी बिल्डिंग और more and more accurate model ये इससे बना करके फिर आपका जो है मैनिपुलेशन स्टार्ट होता है, परसुएशन स्टार्ट होता है, ठीक। अब यहाँ पर तीन गोल्स है गाइस इनके, ये तीन गोल्स बताते हैं। पहला गोल आता है इंगेजमेंट गोल। ये सब चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में। एज एन अवेयर सिटीजन हमारा ये टारगेट रहता है इस चैनल पर, सिर्फ सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन ना करा करके, वो हमारा मेन फोकस है ही सही, लेकिन उसके अलावा आपको लाइफ में क्या टीचिंग्स अपनानी चाहिए हम उसमें आपको ट्रेन करना चाह रहे हैं। हम एक अवेयर सिटीजन रेडी करना चाह रहे हैं हमारे यहाँ पर, ठीक है, और कोई चार्ज नहीं कर रहे हैं, आपको पता है हमेशा से हमारा टारगेट क्या है। तो back to the topic, engagement goal सबसे पहले होता है। ये क्या करता है गाइज, ये करेगा आपको to drive up your usage, to keep your scrolling down. Yes, you have to scroll because you are persuaded to do that. देखो क्या कह रहे हैं ये लोग, सुनो आप इनके मुंह से सुनो, ये क्या कह रहे हैं, हम चाहते हैं कि आप जो है अपनी फिंगर्स को keep doing this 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 this, scrolling down scrolling down again and again. Why why? Because it create data and data which make them help in building models. Model से मॉडल्स बनाएंगे आपके डाटा से। सेकंड आता है इनका गोल, पहला एंगेजमेंट गोल बता दिया, सेकंड है आपको ग्रोथ गोल, ठीक है, ग्रोथ गोल यानी कि कितनी तेजी से आप लोगों को इनवाइट करते हो, आप कितनी जल्दी जुड़ पाते हो और उन लोगों से क्या कहते हो कि वो अपने फ्रेंड्स को भी इनवाइट कर ले इस पे, ठीक है, यानी कि एक कम्युनिटी बिल्ड कर लेंगे पूरी अपनी है, ठीक है, जिससे एक जने से काफ़ी सारे लोग मिल जाएंगे। जैसे कि एक इनके एक बेसिकली फेसबुक में साइकोलॉजिकल हैकर उनको कहा जाता है। बेसिकली उन्होंने क्या कहा था कि दस दिन के अंदर सात जने इनवाइट करो आप, ठीक है, बस दैट्स इट, हो जाएगा काम इनका। तो ग्रोथ गोल इस तरीके से काम करता है। नेक्स्ट आता है आपका रेवेन्यू गोल, ठीक है, और we can say that it advertisement goal, advertising goal. Guys आपके चॉइसेस क्या हैं, आपके प्रेफरेंसेस क्या हैं, जिस तरीके से जब उसकी सबसे हाईएस्ट बिड जो लगा देगा उस टाइम पे ये ऑक्शन हमेशा चलती है गाइस, ट्वेंटी फोर आवर चलती है, एक मिनट नहीं रुकती। जब इसका जो सेशन वैल्यू पे आता है, ठीक है, तो ये जो है क्या करते हैं उसको सोल्ड कर देते हैं हैंड टू हैंड ट्रिगर दबा करके, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे सिंबलाइज करके बताया गया है Documentary में। और इस गोल का एम क्या होता है, ये होता है कि जितना मनी हम कलेक्ट कर सकें, जितना पैसा हम बना सकें इससे हम बनाएंगे इससे, ठीक है। तो ये बात होती है। तो यहाँ पर एक और स्टेटमेंट आता है आर्थर सी क्लार्क का। देखिए ये कहते हैं कि any sufficiently advance technology is indistinguishable from the magic. कुछ भी अलग नहीं है, अगर आप एक बहुत ही अच्छी एडवांस टेक्नोलॉजी बना लोगे तो वो मैजिक ही है, ठीक है। तो ये कहते हैं हमारे, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट है आपका, ये कहते हैं कि क्या आ, क्या है हम लोग बेसिकली जो ये Tech giants में काम करने वाले लोग होते हैं, ये कहते हैं yes we are lab rat and we all are lab rat, ठीक है, लैब में काम करने वाले चूहे हैं, ये खुद बोलते हैं बात तो, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका परसुएसिव टेक्नोलॉजी। इसके अंदर बात करते हैं परसुएसिव टेक्नोलॉजी के बारे में। What is persuasive technology? Persuasion का मतलब क्या होता है? वैसे तो हम इसको एथिक्स में पढ़ते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ किस तरीके से आपका behaviour according to the according to the situation हम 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 बेसिकली इसको बैलेंस कर पाएँ, किसी चीज़ को करने के लिए हम आपको मोटिवेट कर पाएँ, ठीक है, अगर पॉजिटिव सेंस में बात करें, या फिर जैसे आपने वो नहीं देखी एल आई सी की पॉलिसी बेचने वाले आते हैं, वो क्या करते हैं, they actually persuade you to buy their policy, ठीक है, क्योंकि उनकी फिर लाइफ टाइम का कमीशन बन जाएगा, इस तरीके से होता है, ठीक है। तो ये परसुएट करते हैं आपको, तो परसुएसिव टेक्नोलॉजी इन्होंने बनाई है, ये टेक्नोलॉजी ही in itself persuasive technology, ठीक है। अभी कहते हैं कि ये जो है वो सिर्फ एक सॉर्ट ऑफ डिज़ाइन है, persuasive technology is just a sort of design which is intentionally applied to the extreme where there really want to modify someone's behaviour. ये इनकी स्टेटमेंट्स हैं जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ये कहते हैं कि हम इंटेंशनली एक एक्सट्रीम लेवल पे ले जाकर के इसको अप्लाई करते हैं and we really want you to modify to modify the someone's behaviour. किसी का बिहेवियर हमसे चेंज हो सकता है, ठीक है, और इससे हमको आ, क्या फ़ायदा मिलेगा, हम इसे डाटा बनाएंगे, हम उसे एडवर्टाइज करेंगे, हम उसको सोल्ड करेंगे, ठीक है। Most of the time social networking sites पर क्या होता है, आपको पता है कि whenever you pull down और रिफ्रेश योर फीड, ठीक है, and whenever and each time every time every single time जब आप इसको करोगे, हर बार आपको कुछ नया देखने को मिलेगा, डेफिनेटली कुछ नया ही देखने को मिलेगा जब भी आप रिफ्रेश करेंगे, ठीक है, ऐसा इन्होंने बताया हमको, ठीक है। एंड साइकोलॉजी में इस चीज़ को क्या बोलते हैं गाइस, साइकोलॉजी में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लो ये बात, पॉजिटिव इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट। क्या बोलते हैं गाइस, पॉजिटिव इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट। अभी मैंने आपको समझाया साइकोलॉजी में इसको बोलते हैं पॉजिटिव इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट, मतलब जब भी आप कुछ स्क्रॉल डाउन करोगे तो हर चीज़, हर बार आपको कुछ नई चीज़ मिलेगी। अभी आपको इसको बहुत ही जो है गहरा एक और डीप आइडिया है वो भी मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर, लेकिन उसके अलावा आपको कुछ और समझाऊं। देखो वो क्या चाह रहे हैं, वो ये नहीं चाह रहे हैं कि आप जो है प्रोडक्ट को यूज़ करें कॉन्शियसली, नहीं, बिल्कुल भी नहीं चाह रहे वो, ठीक है। हम एडवांस टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जो प्रोडक्ट है हम ये नहीं चाह रहे कि आप उसको कॉन्शियसली इस्तेमाल करें, हम तो ये चाह रहे हैं, ये चाह रहे हैं कि आपका दिमाग के अंदर डीपर में जा कर के ब्रेन के स्टेम में इम्प्लांट इम्प्लांट करें, ठीक है, आपके इनसाइड करें इसको इम्प्लांट, ठीक है, ताकि आप उसका प्रोडक्ट बन पाए, ना कि आप उसके प्रोडक्ट इस्तेमाल कर पाएँ। और ये बहुत ही अनकॉन्शियस हैबिट हो जाती है गाइस, आपकी बहुत ही अनकॉन्शियस हैबिट हो जाती है। इसको कनेक्ट करूंगा मैं, ठीक है, आपको पता भी नहीं चलता और कब आपके माइंड में डिग करके इतना डीपर में जा करके स्टेम कर देते हैं इसको, ठीक है, इम्प्लांट कर देते हैं कि आपको पता भी नहीं चलता, इतना अनकॉन्शियसली होती है ये वाली चीज़ें। और ये कहते हैं कि हमारी ये जो टेक्नोलॉजी है वो कोई एक्सीडेंट से नहीं है, this is a design technique, ये कहते हैं, ठीक है, कि this is a design technique, ठीक है, कोई एक्सीडेंट से नहीं हुआ ये।
ओवरऑल अगर हम देखना चाहें तो ये ह्यूमन पर्सनैलिटी है जिसको ये टैप करना चाह रहे हैं इनटू अ सिंगल थिंग, ठीक है। अब आप मुझे एक बात बताएं, इसके अंदर ही बताया गया है कि क्या जीमेल और ई सॉरी ईमेल पर आप बेसिकली फ़ोटो क्यों नहीं सेंड कर पाते हैं, क्यों बेसिकली कंटेन नहीं करता है ईमेल, क्यों? बल्कि और ईजियर वे में और बहुत ही ईजियर प्रोसेस है ईमेल पर फ़ोटो करने का, ठीक है। तो क्यों नहीं कर पाते हम, social media पे ही इतना क्यों है, ठीक है, उसके लिए अलग से ऐप्स क्यों आते हैं। तो this is what they basically want to explain कि जो ह्यूमन पर्सनैलिटी है उसको टैप कर रहे हैं। अब एक और चीज़ बता रहा हूँ, बहुत ध्यान सुन लेना ये बात। एक होता है इनका एक्टिवेटिंग एलिप्सिस, एलिप्सिस आपने मोस्ट ऑफ द टाइम देखा होगा जब कोई आपको रिप्लाई करता है तो आपको कुछ इस तरीके का साइन दिखेगा जब वो टाइपिंग करेगा बेसिकली, ठीक है, इस तरीके का आता है कुछ, मोस्ट ऑफ द टाइम ये आता है, ठीक है। तो ये क्या है बेसिकली, ये है क्या जाने तो आप इसको देखो, जब एक बंदा किसी चीज़ का चैट करता है या फिर उस किसी को मैसेज सेंड किया, चैट किया, वो वहाँ से अपना रूटीन छोड़ करके, वो अपना स्क्रीन छोड़ करके ना जाए, इसलिए ये वाला एलिप्सिस को एक्टिवेट किया जाता है by this manipulators, by this technology technology giants, ठीक है, ताकि ये साइन दे करके आप स्क्रीन पर ही बने रहें मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, आपकी नज़र नहीं हटनी चाहिए स्क्रीन स्क्रीन पर से। एक एक चीज़ का मतलब होता है इसमें, अगर आपने लाइक का बटन लाया तो क्यों लाया, अगर आपने शेयरिंग का बटन लाया तो क्यों लाया, अगर आप टाइपिंग के लिए ये एलिप्सिस लगा रहे हैं तो ये क्यों आ रहा है, ताकि आप स्क्रीन ना छोड़ पाए कुछ भी करके। जितनी भी ये बातें हैं, ये सब एलिप्सिस का लाना, ये जो डिज़ाइन टेक्निक का बनाना, इसको हम बोलते हैं ग्रोथ हैकिंग, ठीक, क्या बोलते हैं, growth hacking. Remember this word, growth hacking है ये गाइस। इसके अंदर क्या होता है, जैसे फेसबुक मान लीजिए, उसके अंदर एक टीम ऑफ इंजीनियर्स होंगी, ठीक है, वो पीपल्स की साइकोलॉजी को हैक करने का काम करेंगी। Yes there is a team, sorry, जो कि इंजीनियर्स की टीम होगी, वो क्या करेगी, पीपल्स की साइकोलॉजी को हैक करने का काम करेगी। और ये उसके और ये उसके बाद एक्सेप्ट भी करते हैं, yes it's a manipulation, it's a persuasion, we are doing this, ठीक है, ये इसको बात मानते हैं। ये कहते हैं कि दो तरफा होता है ये, एक तो जो इसके अंदर काम कर रहे हैं वो लोग, जैसे कि ये सर बोल रहे हैं you are elaborate and yes we are all elaborate, ये इनके बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। और दूसरी बात, येस ऑफ कोर्स जो आपके यूजर्स हैं वो वो भी आपके बेसिकली इससे मैनिपुलेट हो रहे हैं। देखो भाई ये सर क्या कह रहे हैं, ये basically one of the founders हैं फेसबुक के, ये कहते हैं येस हैकर भी हैं, ये कहते हैं कि yes we understood this consciously but we did it anyway, ठीक है। तो किस तरीके के Humans हैं, आपको सोचें इसको। अब आपको एक बात बताता हूँ, उसके बाद ही बताता हूँ मैं क्या है। देखो ये कहते हैं कि we basically we can affect real world behaviour and emotions without even triggering users awareness. User को अवेयरनेस नहीं होगी, लेकिन उसका world behaviour, real world situation, real world emotions वो हम चेंज कर देंगे डेफिनेटली। अब डेफिनेटली इंपैक्ट होगा उनका। अब यहाँ पर बात सुनो, there are only two industries that call their customers users. सिर्फ दो ऐसी इंडस्ट्रीज है पूरे वर्ल्ड में जो कि अपने कस्टमर्स को यूजर्स कहती हैं। पहला इलीगल ड्रग, दूसरा सॉफ्टवेयर, जो कि हम बात कर रहे हैं आज।
एडवर्ड टफ्टे का, ठीक है, एडवर्ड टुफ्टे का ये स्टेटमेंट है और एकदम हंड्रेड परसेंट राइट स्टेटमेंट है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, जिन्हें मैं नहीं कह रहा, ये कह रही है, ये हैं बेसिकली साइंटिस्ट हैं ये सब, ये सब ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पीएचडी कंप्यूटर साइंटिस्ट मैंने आपको पहले बताया ये सब, ठीक है। ये कहती है कि social media is a drug, और आगे कहती है कि if something is not a tool, अगर कोई चीज़ टूल नहीं है तो ये आपसे इस्तेमाल करें, आपसे इस्तेमाल करने को कहेंगे कि आप इस्तेमाल करें एज अ टूल, ठीक है। तो ये बात आती है। उसके अलावा yes, it's seducing you, it's manipulating you and if we want things from you, ये अपन से ही चीज़ मांगेंगे, ये आपको ही सिड्यूस करेंगे, आप ही को मैनिपुलेट करेंगे, ये भी बात याद रखना। गाइस, ये जो टेक्नोलॉजी का एसेंस था, जो एम था, वो तो बिल्कुल ही फुलफिल नहीं हुआ। यहाँ पर ये खुद बोलते हैं, जो कि को फाउंडर्स हैं, वो खुद बोलते हैं कि हम जो टूल बेस्ड, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है बता रहा हूँ मैं आपको, यूज़ करना है इसको हर जगह, टूल बेस्ड टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट से शिफ्ट करते हुए जा रहे हैं किस पर, addiction, addiction based technological environment, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट है, याद रखना। हम टूल बेस्ड टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट से जा रहे हैं कहाँ पर, एडिक्शन बेस्ड, जहाँ पर हम टेक्नोलॉजी को एज ए टूल इस्तेमाल करते थे, आज हम उसको एडिक्शन के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। इनके मोस्ट ऑफ द एम्प्लॉयज़ ने क्या कहा है, ये बात सुनिए बहुत ध्यान से। टॉप लीडर्स ने क्या कहा है, टॉप जो इनके हेड्स थे उन्होंने कहा है कि even knowing the scene behind the curtain, हमको पता है पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी we are unable to control their usage. वो खुद इसका यूसेज को नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं। सोचें जब uh, आपको बेसिकली बनाने वाले कहते हैं कि uh, मुझसे ये कंट्रोल में नहीं हो रहा है, ठीक है, मशीन्स के बारे में कहा जाता है, इंसान बनाते हैं, इंसान के कंट्रोल में नहीं है। इन्होंने यही बात कहा है कि हम अभी भी ससेप्टिबल हैं इन सब चीज़ों को लेकर के, ठीक है। अब ये कहती हैं, इन्होंने अभी क्या कहा था, social media is a drug. अभी कहते हैं कि जैसे ही आपका ये जो सोशल मीडिया इंटरनेट है वो आपके आपके माइंड में, ब्रेन में, स्टेम में बेसिकली डीपर डीपर जाता जाएगा, उसी टाइम पे आपका जो सेंस ऑफ सेल्फ वर्थ और आइडेंटिटी है that will be definitely lose, ठीक है। आपकी सेल्फ वर्थ और आइडेंटिटी डेफिनेटली खत्म हो जाएगी, ठीक है, ये इनका मानना है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, विलन अगर आप मान चाहे ना तो मान सकते हो, ठीक है, जो बेसिकली साइकोलॉजिकल हैकर्स होते हैं और काफ़ी टाइम तक फेसबुक में काम किया, तो ये पता नहीं इनका नाम शायद शमाता है, शमाता, ठीक है, शमात, ठीक है, आप सर्च करना कभी इनके बारे में, ठीक है। सो बहुत बड़ा नाम है सिलिकॉन वैली में। तो अब ये क्या कर, ये खुद कहते हैं वाली बात, देखो ये कहते हैं कि सोशल मीडिया जो है, सोशल मीडिया बेसिकली ये जो लाइफ है वो परसीव सेंस ऑफ परफेक्शन देती है आपको, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पूरे लेसन का।
परसीव्ड सेंस ऑफ परफेक्शन देती हैं आपको ये जो SOCIAL MEDIA वाली लाइफ है, यानी कि आपको पता नहीं है क्या परफेक्शन होता है, लेकिन आप उस परफेक्शन को अचीव करने के लिए अपनी लाइफ को उसकी तरह ढालने की कोशिश करते हो, ठीक है। क्योंकि एक तो चीज़ होती है आप हैं, एक करते हो आप परसीव कर रहे हो उसको, आप होने को चाह रहे हो, लेकिन आप ऐसे हैं नहीं, ठीक है। ठीक है, इसके अंदर Documentary के अंदर बताया था बेसिकली इलेवन ईयर की, इलेवन ईयर्स ओल्ड गर्ल रहती है, वो एडिक्टेड है बेसिकली SOCIAL MEDIA के। अब कमेंट्स को पढ़ करके वो अपने ब्यूटी को, अपना, अ, चेहरे को बेसिकली गलत मानती थी। I am talking about this, ठीक है, यानी कि, अ, कमेंट्स के, अ, सीरियसली लेकर के जो आपकी एक्चुअल रियलिटी है उसको हम मान लेते हैं वर्चुअल और फेक, ठीक है, और उसको हम सच्चाई मान लेते हैं, तो it will lead to a greater tension. और वो क्या टेंशन है मैं भी आपको आगे बताता हूँ। ये कहते हैं कि अभी तक मैंने क्या बताया कि परसीव सेंस ऑफ परफेक्शन को, अ, पाने के पीछे भागे रहते हैं हम, उसके बदले हमको मिलता क्या है, हमको मिलता है लाइक्स, शेयर, थम्स अप, ये सब, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, ये शॉर्ट टर्म सिग्नल्स हैं, ये खुद कह रहे हैं भैया बनाने वाले, हम थोड़ी ना कह रहे हैं, ये खुद कह रहे हैं बनाने वाले, ये सब शॉर्ट टर्म सिग्नल्स हैं और ये आपको कॉन्फ्लेट करेंगे किससे, वैल्यू और ट्रूथ से, उससे मैच करने का कोशिश करेंगे ये आपको वैल्यू और ट्रूथ से। Instead what is really they are fake and brutal popularity. ये कहते हैं कि ये फेक है और ब्रूटल पॉपुलैरिटी है, ये आप जो आप चाह रहे हो, और बहुत शॉर्ट टर्म में है, ठीक है। ये आपको जो है बहुत ही ज़्यादा और क्या करना चाहिए, और बेसिकली किस पे छोड़ देंगे, उस, उस जगह पर ले जाकर के छोड़ देंगे जहाँ पर एक विशियस साइकिल में आप फंस जाओगे, ठीक है, वेकेंट एंड एम्प्टी, एम्प्टी हो जाओगे बिल्कुल, ठीक है, ये बोलते हैं। And when you are like, ये कहते हैं कि जब, uh, व्हाट्स नेक्स्ट थिंग, जब आपसे ये विशियस साइकिल में फंस जाओगे तो उसके बाद आप सोचोगे इसको छोड़ूं कि ना छोड़ूं, ठीक है। ऐसा आता है बात कि अब मैं नेक्स्ट चीज़ क्या करूं, लेकिन वो जो कोज है ना, वो कोज क्या है, मुझे ये चीज़ वापस चाहिए, अगर कोई चीज़ आपसे लूज हो रही है वो चीज़ मुझे वापस चाहिए, तो उस कोज को पाने के लिए आप इसको क्या करोगे, वापस से इस्तेमाल करोगे। And that's how we build 2 billion users in a very short span of time, ये कहते हैं भैया। उसके बाद कहते हैं और थिंक करो, उसके बाद आप सोचें ये बात कि किस तरीके से पीपल रिएक्ट करेंगे after knowing the perception of the others. दूसरा का क्या परसेप्शन है, आप उस पर रिएक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके की साइकोलॉजी इन्होंने बिल्ड करी। अब यहाँ पर बात याद रखना, ये कहते हैं कि it's just, it's really bad, ठीक है। ये सब ये बात जानते हैं और इनको पता है कॉन्शियसली एक्शन से इनके, और ये बैड है बिल्कुल। ये बेसिकली डाटा मैंने यहाँ पे लगाया है कि यूएस के हॉस्पिटल्स एडमिशन्स जो होते हैं, ठीक है, जो सेल्फ हार्म से किए गए हैं, कितना ज़्यादा बढ़ गए, 189% बढ़ गए, ठीक है। उसके अलावा जो यूएस के सुसाइड रेट्स हैं 151% बढ़ गए गाइस। ये क्यों हो रहा है, देखो दो कारण है इसके। अ, पहला तो आपका यही है, द होल जनरेशन जो हो रही है वो बहुत एनेक्शियस, फ्रिजाइल और डिप्रेस होती जा रही है। उसके अलावा जो बेसिकली, अ, वेस्टर्न कल्चर होता है डेट वगैरह में जाने का, वो कल्चर और कोई भी रोमांटिक इंटरेक्शंस का बेसिकली कंटिन्यूसली डिक्लाइन होना जा रहा है। लोग सोशल इंटरेक्शन नहीं कर पा रहे बिल्कुल भी, and that lead to a real change in the generation. ये वाली जनरेशन में बहुत रियल चेंज आ रहा है वाकई में, ठीक है।
अब ये सर कह रहे हैं they are controlling us more than we are controlling them. ये बात कर रहे हैं मशीन के लिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। आपको पता है क्या होती है? What people miss is that, ये कहते हैं what people miss is that artificial intelligence is already run today, today's world right now. यानी कि हम कहते हैं ना कि एक दिन मशीन कंट्रोल कर लेगी इंसान को, भाई वो स्टार्ट हो चुका है, वो अपने बहुत ही ज़्यादा, अपने एक बहुत तेज़ वेलोसिटी से काम कर रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस Humans को कंट्रोल करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया बहुत तेज़ी से। And most of them don't know how to use it and how system works. ये जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, मोस्ट ऑफ द पीपल जो चाहते हैं कि हम यहाँ पे काम करें और करते भी हैं, उनको ही नहीं पता होता है कि सिस्टम काम कैसे करता है। ये इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। उसके बाद बात करते हैं ये एल्गोरिदम्स की। एल्गोरिदम्स क्या होती है जो बेसिकली कनेक्ट करके बनाते हैं आपका एक पूरा कोड। ये कहते हैं कि एक ओपिनियन है, ठीक है, एल्गोरिदम्स आर लाइक ओपिनियंस जो कि कोड में एम्बेडेड होते हैं, कोड में इनको सबमिट करके रखा हुआ है। एंड दिस एल्गोरिदम्स जो होती है ऑब्जेक्टिव्स नहीं होती, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी ऑब्जेक्टिव नहीं होती हैं। तो किस तरीके से काम करेंगे? सब्जेक्टिव, यानी कि छोटा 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 छोटा, हर जगह डिफरेंट, ठीक है, मैटर करेगी situation, condition, place of, place of person, ठीक है, हर चीज़, ठीक है, which are optimize to the same definition of the success, ठीक है, चाहे सक्सेस का तो एक ही डेफिनेशन है, लेकिन उसको लिया क्या है एल्गोरिदम में, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव बिल्कुल नहीं है, कोड में एम्बेडेड है और ये ओपिनियंस लाइक है। एल्गोरिदम्स को आप कुछ इस तरीके से समझिए। ये एक्सेप्ट कर रहे हैं हमने कंट्रोल खो दिया सिस्टम्स पर, because they are controlling our self. Proof क्या है भाई इसका कि वो हमको कंट्रोल कर रहे हैं? बहुत सिंपल प्रूफ है इसका। तो गाइस अभी बताता हूँ मैं आपको कि ये हमको कंट्रोल कैसे कर रही हैं, अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड में बता दूंगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो ये टेक टेक्नोलॉजी है बेसिकली आपका ह्यूमन वीकनेसेस को ओवरवेलम करके ये आपसे आगे आगे बढ़ चुकी है। ह्यूमन वीकनेसेस को ओवरवेलम किया है इन्होंने, ये बात याद रखना, ह्यूमन की वीकनेस पे इन्होंने हमला किया है सबसे पहले टेक्नोलॉजी ने। और इस पॉइंट में आकर के हमको ये पता चलता है कि इसकी रूट क्या है बेसिकली, इसकी रूट किस में समेट करके रह जाएगी, एडिक्शन में, पोलराइजेशन में, रेडिकलाइजेशन बढ़ जाएगा आपके, ठीक है, आउटरेज हो जाएगा बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वैनिटिफिकेशन। आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं इसका, म्यांमार का जो रोहिंग्या केस है, बेसिकली क्या है वो, वो फेक न्यूज़ की वजह से हुआ है। रोहिंग्यास की जो कंडीशन है आज, म्यांमार के रोहिंग्यास जो all over the world refugees हैं, उनकी क्या कंडीशन, वो बेसिकली इसी यही कारण है उसका सबसे पहला, ठीक है। तो ह्यूमन नेचर को ओवर पावर कर चुका है गाइस टेक्नोलॉजी, इतना बड़ा हो चुका है, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतना पेड़ फैला चुका है पहले ही। अब यहाँ पर आपको एग्जाम्पल देता हूँ मैं, देखो चलिए ठीक है, गूगल सर्च की आपने सुना होगा, डेफिनेटली करते भी होंगे। अब यहाँ पर एक बात याद आती है, सर्च करें क्लाइमेट चेंज इज, हर जगह। यहाँ पर मान लीजिए कोई ने ब्राज़ील में किया तो वहाँ पर अलग चीज़ आएगी, इंडिया में किया अलग चीज़, यूएसए में किया अलग चीज़ आएगी, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, आप जो चाह रहे हो वो आप सर्च नहीं कर रहे हो, जो आपको जो मशीन बता रही है आप वो सर्च कर रहे हो, आपको वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो this is how machine controllers.
और गूगल ये सब शो कैसे करेगा, जैसे आपने क्लाइमेट चेंज इज लिख दिया यहाँ पे, जैसे कि आपको दिख रहा है, लेकिन ये प्लेसेस अलग अलग जगह हैं। अब आपका डाटा पहले से गूगल के पास है डेफिनेटली। अब गूगल को पता है आपका इंटरेस्ट क्या है, गूगल को पता है कि इंटरेस्ट क्या है आपको। अगर आपको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड पॉलिटिकल बातें ले आएगा आपके लिए, ठीक है। अगर साइंटिफिक या सोशल इशू है तो उससे रिलेटेड बातें लेकर के आएगा, ठीक है। तो गूगल जानता है आपको, आप कहाँ पर हो, आप क्या करते हो, आप कैसे हो, उस हिसाब से आपको सर्च में आइटम बताता है और आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ता है, आपको लेना पड़ता है ये। अब ये भाई साहब कहते हैं कि एल्गोरिदम्स जो है बेसिकली एक ट्राई करती है कि कुछ जो रैबिट होल्स हैं उनको फाइंड करें, और जो कि बहुत पावरफुल रैबिट होल्स होते हैं, और उनके अंदर जो आपके इंटरेस्ट से सबसे क्लोजेस्ट है आपको उस वाले रैबिट होल में डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बात करते हैं। अब दूसरी बात सुनो इनकी, ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं it's easy to think that's just a few stupid people who get convinced but the algorithm is getting smarter and smarter every day, ठीक है। तो उन कुछ बेवकूफ़ लोगों की वजह से जो कि कन्विंस्ड हो जाते हैं इन सब चीज़ों की वजह से, और उनका उसके कारण ही क्या होती है, एल्गोरिदम और स्मार्टर होती जा रही है दिन पर दिन, और इस और and it creates a lot of polarization and जो वैनिटी फैला रहे हैं वो ये इन सब चीज़ों की वजह से हो रही है। ये जो कुछ फ्यू स्टूपिड पीपल्स हैं ये खुद बोल रहे हैं बात, ठीक है। अब तो क्या है, अब ये एक बात कहते हैं कि अब किस तरीके से ये बात कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि मान लीजिए आपने कोई वीडियो देखी, ठीक है, अगर आपने उस वीडियो को देखा एक या दो बार, उस तरीके की वीडियो देखा, तो आपको उसके रिकमेंडेशन आने स्टार्ट हो जाएंगी। ये भाई साहब यूट्यूब में काम करते थे, ठीक है। रिकमेंडेशन का जो काम है, ठीक है, किस तरीके से स्टार्ट होता है, जब आप वीडियो देखना स्टार्ट करते हो, ठीक है, आपको वही वही वीडियो जो है हर जगह दिखाई देने लगेगी। और ये कहते हैं इस चीज़ को, यही तो है वो रैबिट होल वाला इन्होंने बात कही, जो आपके इंटरेस्ट के सबसे नियरेस्ट है आपको उसमें डाल दिया जाएगा। इसी के अंदर से एक डाटा उठा करके बता देता हूँ आपको। ट्विटर पे फेक न्यूज़ जो होती है, फेक न्यूज़ ट्विटर जैसे हैंडल पे सिक्स टाइम फास्टर फैलती है गाइस, जो सच नो, सच न्यूज़ होती है, true no, true news, true news से ज़्यादा सिक्स टाइम फास्टर फैलती है कि आपकी जो फॉल्स न्यूज़ होती है, फेक न्यूज़ होती है, ठीक है। ट्विटर की बात कर रहा हूँ मैं, ट्विटर जैसे हैंडल की। अब इसमें क्या होता है, इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि सिक्स टाइम एडवांटेज है, नहीं है क्या, सिक्स टाइम एडवांटेज है, यानी कि लोग पसंद भी तो कर रहे हैं उसको, सिक्स टाइम एडवांटेज है टू द अदर वन, यानी कि ट्रूथ से। अब ये क्या बोलते हैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, ये कहते हैं कि a system that biases toward the false information that truth is actually boring. Truth तो बोरिंग है एक्चुअली, जो है सब मजा वो तो फॉल्स इन्फॉर्मेशन फैलाने में ही है, तो क्यों ना हम उसको सिक्स टाइम फायदा लें। हाँ, और इसको इन्होंने नाम दिया disinformation, disinformation for profit business model, disinformation for profit business model.
अब यहाँ पर बात आती है फेसबुक की। अब फेसबुक पे क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि चलिए एक इमेजिन करें एक चीज़, अगर ये, अगर ये किसी डिक्टेटर के हाथ में आ जाए तब क्या होगा? अगर फेसबुक किसी डिक्टेटर के हाथ में आ जाए तो क्या होगा? तो इन्होंने कहा कि it's a tool of a persuasion, yes it's a tool of a persuasion, बिल्कुल सही बात है जी, मैंने आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया ये। तो अगर किसी डिक्टेटर के पास आता है तो पूरी पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकता है वो। Yes, a dictator can control the whole population of a nation, ठीक है, क्योंकि फेसबुक से अच्छा कोई ऑप्शन ही नहीं है, इससे इफेक्टिव कोई टूल ही नहीं बचा, ठीक है, इन इस डिक्टेटर के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको म्यांमार में। म्यांमार में ऐसे ही ना फे-, फेक न्यूज़ फैल गई, फेक न्यूज़ फैल गई गाइस। यहाँ पर जो शॉपकीपर्स होते हैं ना, वो पहले से ही मोबाइल फ़ोन जब सेल करते हैं उसी के अंदर प्री इंस्टॉल्ड रहते हैं ये वाले जो, जैसे कि फेसबुक है तो उसको प्री, प्री इंस्टॉल कर करके, अ, उनको दिया जाएगा कस्टमर को, ठीक है, और उसका अकाउंट पहले बना दिया जाएगा, इतना कुछ होता है। तो लोगों ने यूज़ करना इस्तेमाल किया और इस तरीके से फेक न्यूज़ जो होती है उन पर लोग ज़्यादा बिलीव करते हैं, बिकॉज हर कोई टुडेज इंडिया टुडे नहीं पढ़ता, हर कोई द इंडियन एक्सप्रेस नहीं पढ़ता, हर कोई द हिंदू नहीं पढ़ता आपका, ठीक है। वो लोग बिलीव करते हैं जो न्यू, जो आपको, अ, SOCIAL MEDIA पे पता चलता है, ठीक है। और ये होता है फेक न्यूज़ का सबसे तेज़ी से फैलने का, ठीक है। बहुत हंगामा होता है गाइस म्यांमार और श्रीलंका में भी बहुत बार। नेक्स्ट बात ये करते हैं गाइस, ये नेक्स्ट जो बात आती है वो आती है इलेक्शंस की। हाँ जी भाई, अब क्या इलेक्शंस को ये मैनिपुलेट कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत कैपेबिलिटी है इनके अंदर। Manipulate the elections, they go into the conspiracy theory group. अब क्या बात है भैया, फेसबुक के अंदर एक आपको मिलेगा कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ग्रुप। गाइस ये जो है आपको बात जानने की बहुत ज़रूरी है, इन सब चीज़ों के बारे में अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ग्रुप है ना, ये फेसबुक के अंदर एक, अ, अलग से सेपरेट, अ, ग्रुप है, ठीक है, जो क्या करता है, ये पीपल को फाइंड करता है। कैसे पीपल्स, ऐसे पीपल को फाइंड करेगा। मान लीजिए सौ पीपल्स एक ऐसे हैं कि जो मानते हैं कि अर्थ फ्लैट है, चले मान लीजिए कि अर्थ फ्लैट है। अब यहाँ पर एक पर्सन आएगा, वो कहेगा कि इस तरीके का आदमी चाहिए मुझे हज़ार, फेसबुक खुशी खुशी दे देगा इनको इस तरीके के हज़ार लोग। अब ये जो लोग हैं वो फैलाएंगे propaganda all over the social media, all over the news, all over the psychology of the people, ठीक है। समझे ये बात को। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ग्रुप क्या करता है, ऐसे लोगों को ढूंढता है जो कि मानते हैं अर्थ फ्लैट है, जो मानते हैं आपकी आइडियोलॉजी को। अब ये कहेगा कि मुझे आप एक काम करें, हज़ार लोग इस तरीके के दे दें, अब इन हज़ार लोगों को एक काम पे लगा देगा, ठीक है। तो अब ये फैलेगा प्रोपेगेंडा। तो समझ रहे हो गाइस क्रोनोलॉजी, इतना तगड़ा मॉडल चला रखा है इन लोगों ने। नेक्स्ट बात करते गाइस हम यहाँ पर डेमोक्रेसी की, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन डेमोक्रेसी की बात करते हैं हम यहाँ पर। ये क्या कहते हैं यहाँ पर, ये कहते हैं कि चलिए मान लिया एक चीज़ इमेजिनेशन करें, अगर पूरी कंट्री की डाइट फेसबुक है, यानी कि हर, हर बंदा पूरी पॉपुलेशन में फेसबुक को इस्तेमाल करता है तो क्या होगा इस कंट्री का, या फिर कोई भी SOCIAL MEDIA इस्तेमाल करता है तो क्या होगा उस कंट्री का। तो इसका आंसर आता है by the experts, by the great great scientist, social, uh, जो, अ, साइंटिस्ट हैं, डाटा साइंटिस्ट हैं, ठीक है, ये सब कहते हैं कि democracy will be crumbled within a six month.
डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी सिक्स मंथ्स के अंदर ही अगर ऐसा हो चुका तो, ठीक है। तो ये बात करते हैं, अभी भी वर्ल्ड की बहुत सी आबादी जो है अभी तक नहीं बेसिकली यूज़ कर रही है SOCIAL MEDIA, ठीक है, ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो उन्होंने बचा रखा है बेसिकली हमको, ठीक है, जो SOCIAL MEDIA इस्तेमाल नहीं करते। ये क्रिएट करेंगे कल्चर वॉर्स, ठीक है, ये क्रिएट करेंगे कल्चर वॉर्स। कल्चर वॉर्स क्यों करेंगे इस्तेमाल गाइस? आपको मैंने पहले बताया है, ये जो है बेसिकली टारगेट करेंगे स्पेसिफिक पॉपुलेशन, ओनली चुनिंदा जो लोग होते हैं स्पेसिफिक पॉपुलेशन को ही ये सिलेक्ट करेंगे, जिससे होंगे आपके सिविल वॉर्स और कल्चर वॉर्स, ठीक है, ये बात करते हैं। तो बहुत बार बात आती है प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉल्व नहीं कर सकती बिल्कुल भी। Artificial intelligence can not solve the problems all over the world, they can not have proxy for truth that's better than a click. ये एक कोई ट्रूथ का प्रॉक्सी नहीं बना लेंगे, इनके लिए क्लिक करना ज़्यादा आसान है, बस ट्रूथ का प्रॉक्सी बनाना बहुत मुश्किल है, इसलिए ये नहीं जो है आपको नहीं दे सकते बिल्कुल भी। गाइस बहुत बार एक बात आती है, ये कहते नहीं है टेक्नोलॉजी जो है वो बेसिकली एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है आपका, अगर टेक्नोलॉजी बढ़ेगी तो ह्यूमन स्पीशी खत्म होने का चांस है, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है आपका। लेकिन ऐसा नहीं है guys, it's the it's not the technology which being a existential threat to us, but it's a technological ability to bring out the worst in the society. Technology की एबिलिटी के कारण और उसकी जितनी पोटेंशियल है वो जो सोसाइटी के अंदर खराब चीज़ें लेकर के आ रही हैं वो एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है आपको। Technology in itself is not a existential threat. मैंने आपको कहा यहाँ पे जो वर्स्ट कंडीशन सोसाइटी के अंदर हो रही है इसके कारण वो एग्जिस्टेंशियल थ्रेट हो सकता है आपको। एक एक्सपर्ट से पूछा कि और क्या हो सकता है भैया, इसकी पॉसिबिलिटी क्या है, तो उन्होंने तो सीधा सीधा बोला, क्या बोला उन्होंने, उन्होंने बोला it lead to the civil wars. Yes guys, बहुत ही बुरी चीज़ होती है सिविल वॉर्स। अगर किसी कंट्री में, श्रीलंका में हुआ था, ठीक है, यूएसए में तो बहुत पहले हुआ, चलो छोड़ो, श्रीलंका का भी देखो आप, हाँ कितनी बुरी हालत हो जाती है सिविल वॉर्स, और बहुत खतरनाक चीज़ है सिविल वॉर्स। आप प्रे करें हो ना कभी किसी भी कंट्री में, ठीक है, आपको पता है पूरा मिडिल ईस्ट इसी में था, ठीक है। नेक्स्ट हॉरर, हॉररिंग आपको बताऊं मैं, एक हॉरिबल डाटा यहाँ पर और एक बहुत ही हॉरिबल स्टेटमेंट आया कि अगर यही जो पैटर्न आज चल रहा है अगर अगले दो डिकेड्स तक यानी कि बीस साल तक चलता रहा तो क्या होगा? यही होगा कि जो आपकी, अ, ह्यूमैनिटी है प्रोबेबली हम डिस्ट्रॉय कर लेंगे उसको, जो हमारी ह्यूमैनिटी और सोश-, पूरी सिविलाइजेशन है, ठीक है, जितनी भी सिविलाइजेशन है हम उसको अगले आने वाले बीस साल में ख़त्म कर लेंगे, और वो भी अंदर तक विलफुल इग्नोरेंस, हमको पता है लेकिन हम फिर भी उसको विलफुली क्या कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात निकल के आती है और वो बात क्या है, वही है, it's like how do you awake from the matrix when you actually don't know you are in matrix.
मैट्रिक्स किन किन लोगों ने देखी है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, उसके अंदर आपको पता चलेगा मैट्रिक्स जो जिन्होंने देखी उनको समझ में आएगा कि बेसिकली मशीन्स ने हमको मैट्रिक्स में रख रखा है उस मूवी के अकॉर्डिंग बताऊं तो, और हमको पता ही नहीं है उस मैट्रिक्स में, हम उस बॉक्स के अंदर ही बेसिकली पूरी लाइफ हमारी जी लेते हैं, उसी में जन्म लेते हैं, उसी में मर जाते हैं, ठीक है। तो हमको पता ही नहीं है मैट्रिक्स के बारे में, तो हम उससे अवेक कैसे होंगे, हम उससे बाहर कैसे निकलेंगे। तो ये सिचुएशन है जो टेक्नोलॉजी की हम बात करते हैं, मैट्रिक्स मूवी में जो बताई गई है वो सिम्बोलाइज करके हमको बताई गई है जो आज हम जी रहे हैं लोग। आपको पता है डाइनिंग टेबल पर लोग बैठे हैं लेकिन मोबाइल्स में लगे हुए हैं, हाँ, लेकिन तो ये क्या है, ये मैट्रिक्स है, ये बॉक्स है आप जिसके अंदर आप कैद हो चुके हो। लेकिन सबसे डेंजरस चीज़ क्या है, आपको पता ही नहीं है आप उसके अंदर कैद हो, आपको पता ही नहीं आप मैट्रिक्स में हो। हाँ, अब यहाँ पर एक बात सुनो, अब एक चीज़ पूछूंगा बस आपसे, इस वाले स्टेटमेंट का मतलब, मतलब बताना नीचे फुलर का है ये, where whether it is to be utopia. Utopia क्या होता है, एक बहुत ही अच्छा वर्ड है यूटोपिया, यानी कि एक आइडियल स्टेट होता है ये, यानी कि जहाँ पर सब कुछ होता है, सब प्रोस्पर होते हैं। और oblivion will be a touch and go relay race right up to the final moment, ठीक है। इसका मतलब मुझे ज़रा बताना नीचे, हाँ कमेंट सेक्शन में, आपको वैसे पता ही चल जाएगा कि एक रेस चल रही है, रिले रेस है। अ, उस, चलो मुझे बताओ आप नीचे इसका, इसका मतलब क्या है बेसिकली, मैं जानना चाह रहा हूँ आपसे, आपको कितना समझ में आता है। ये जो लोग हैं जो काम करते हैं इसके अंदर बेसिकली वो क्या बोलते हैं, सबसे पहली बात तो ये बोलते हैं कि कुछ बंच ऑफ पीपल है जो कि इस सिस्टम के अंदर, इस इकोनॉमिक इंसेंटिव्स को पाने के चक्कर में, शेयर होल्डर्स के प्रेशर को पाने के चक्कर में ट्रैप हो जाते हैं इस बिजनेस मॉडल के अंदर, ठीक है। Yes, he is one of the, uh, जो आपका ट्रैप्ड हुए थे, अब बाहर आ चुके हैं ये पीपल, ठीक है। That makes it almost impossible for the person to work anywhere else, ठीक है, कहीं और काम कर ही नहीं पाएगा वो, है ना, क्योंकि इस तरीके का शेयर होल्डर प्रेशर आता है, इकोनॉमिक इंसेंटिव्स ऐसे बिजनेस मॉडल में इसको ट्रैप करके रखते हैं वो। अब आपको एक बात समझ जाता हूँ मैं, लोग चाह नहीं रहे काम कर रहे हैं, क्या हो गया, मार्क्स का एलिनेशन की थ्योरी है गाइस, कभी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है, वो मुझे यहाँ पर सच होती दिखाई दे रही है, ठीक है, आप मुझे बताना आपको क्या लगता है इस बारे में। कंपनीज यहाँ पर एक्ट कर रही है जैसे de facto government, de facto government काम कर रही है, प्रेसिडेंट, यूएसए के प्रेसिडेंट के इलेक्शंस को मैनिपुलेट कर दिया, बताओ। हाँ, रशिया का इंक्लू-, रशिया का जो उसमें इंक्लूजन है वो बता रखा है यहाँ पर, ठीक है। नीड क्या है, सोल्यूशन तो बताया हमें, इतना कुछ बता दिया। सोल्यूशन, सोल्यूशन ये है guys, regulation most important thing, सबसे इंपॉर्टेंट थिंग रेगुलेशन ही है यहाँ पर। अगर जब तक रेगुलेशन नहीं होगा इस social media का, फेसबुक वगैरह का, इन सब का, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। दे शुड बी आउटलोड। अगर हमने इनको आउटलोड करना ज़रूरी नहीं समझा तो ये हमको जो है ह्यूमैनिटी और सिविलाइजेशन को खतरा हो सकता है डेफिनेटली, ठीक है। तो अब ये आउटलॉ करना, आप सोच रहे होंगे आउटलॉ करना बहुत रेडिकल सा स्टेप है, बिल्कुल भी नहीं गाइस, आउटलॉ करना बिल्कुल भी रेडिकल प्रपोजल नहीं है, कर सकते हैं बिल्कुल। क्यों? क्योंकि हमने पहले भी किया हुआ है, ह्यूमन ऑर्गन्स का जो ट्रैफिकिंग होती थी हमने उसको आउटलॉ कर दिया, हाँ, स्लेव्स थे, स्लेव्स को हमने आउटलॉ कर दिया, तो why not social media, why not internet, हम इसको भी कर सकते हैं, because they have inevitable destructive consequences. हाँ, इससे अच्छा तो हमको रेगुलेट करने से समझेंगे। बिकॉज आपको एक बात याद रखनी होगी हमेशा कि हम उस वर्ल्ड में रहते हैं जहाँ पर पेड़ कटा हुआ ज़्यादा महंगा है पेड़ जिंदा से, यानी कि ये कहते हैं कि we live in a world in which the tree is worth more financially dead than alive, ठीक है। सेम वेल के लिए भी बात है, ये जानते हैं, ठीक है। सेकंड सजेशन ये है कि हमको जितना भी यहाँ पर डिज़ाइन, जितने भी मॉडल्स बनाना है उसको ह्यूमनली वे में बनाएंगे हम, ह्यूमनली, टोटल ट्रांसपेरेंट और ओपन वे में और ह्यूमनली, ठीक है। ह्यूमन मेन फोकस में होगा, सेंटर ऑफ, सेंटर फोकस में होगा, ठीक है, प्रॉफिट नहीं होगा। इंटेंशन हर एक जाइंट का ये रहेगा कि बेटर वर्ल्ड कैसे बनाया जाए, ठीक है, ना कि सिर्फ जो है, अ, चुनिंदा लोगों का प्रॉफिट यहाँ पर मैटर नहीं करता, ठीक है। ये कहते हैं बेटर वर्ल्ड कैसे बनाया जाए, ये इंटेंशन होना चाहिए आपका। पर देखो ये एम्प्लॉयज खुद कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं, we do not let our kids have really any screen time. ये खुद नहीं चाहते हमारे जो इनके किड्स हैं वो बेसिकली स्क्रीन टाइम दें, यानी कि कोई SOCIAL MEDIA पे आए, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ रूल्स हैं, कुछ इन्होंने डिसाइड किए हुए हैं, ठीक है। यस, इन, इन्होंने कुछ रूल्स हैं वो डिसाइड किए हुए हैं, वो बना रखे हैं अपने घरों के लिए। क्या इनमें से एक थ्री, थ्री, अ, मॉडल, अ, रूल्स हैं, वो आप कुछ भी घर पे इस्तेमाल करें, बहुत ही जो है किफ़ायती है, बहुत ही अच्छा है ये रूल। देखो पहला रूल क्या है इसमें, पहला रूल तो ये होगा कि बेड टाइम पे जाने के पहले, बेड टाइम के जाने के पहले हम जो है कॉन्सेंसस से घर में, अ, इतना टाइम पहले बेड में, जहाँ पे बेड रखा होगा आपके, उस रूम में कोई भी डिजिटल डिवाइस अलाउड नहीं होगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर जो भी, अ, मोबाइल है आपका, टैब है, लैपटॉप है, वो कुछ भी रूम के अंदर अलाउड नहीं होगा एक फिक्स टाइम के पहले। नेक्स्ट है आपका नो SOCIAL MEDIA, घर में SOCIAL MEDIA नहीं होगा बिफोर, बिफोर हाई स्कूल, यानी कि लगभग जब आपका बच्चा 16 से 17 ईयर का हो जाता है तब तक तो उसको SOCIAL MEDIA बताना ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। उसके बाद जो है वो कर सकता है, ठीक है। ये इनका रूल है बेसिकली, आप चाहे तो इसको बढ़ा घटा सकते हैं। नेक्स्ट है आपका कि बेसिकली अपने किड्स के साथ, अपने बच्चे के साथ टाइम बजट को डिस्कस करें। टाइम बजट, कितना टाइम आप दोगे स्टडीज़ को, कितना स्पोर्ट्स को, कितना बेसिकली SOCIAL MEDIA को, तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये, ये चीज़, टाइम बजट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये याद रखना। तो यहाँ पर अब बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंस्पायरिंग फिगर जिन्होंने बुक भी लिखी थी ये basically delete all, all my SOCIAL MEDIA account, इनका बुक था, ठीक है। तो ये बेसिकली डाटा साइंटिस्ट हैं, बहुत बहुत फेमस, बहुत फेमस यूएसए में, ऑल ओवर द वर्ल्ड में, सिलिकॉन वैली में। अब ये क्या कहते हैं कि yes just do it and it's not hard to make a people, uh, to run out. ये कहते हैं कि just run out of the system and delete it off from the and do not consume the stupid stuff, ठीक है। ये कहते हैं कि the world is more beautiful, look look it's a great out there. I don't think इसके बाद कोई सजेशन आपको जो है मैं दे सकूंगा इस चीज़ के बाद, ठीक है। Just delete all your SOCIAL MEDIA guys. अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बता रहा था कि मैं यहाँ पे क्यों बता पा रहा हूँ, देखिए पर्सनली मेरा कोई भी SOCIAL MEDIA अकाउंट नहीं है, ठीक है। कभी बनाए होंगे पहले, लेकिन बिल्कुल भी जो है, अ, बहुत ही टाइम से, मुझे बहुत पहले से इस चीज़ को पता है, ठीक है। और यहाँ पर इसीलिए मैं ये वाली वीडियो लाना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। हमारी टीम में से कोई भी जो है, कोई भी जो है SOCIAL MEDIA अकाउंट पे नहीं है, बस चैनल का है, ठीक है। और वो भी हम रेयरली इस्तेमाल करते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि आपको यूट्यूब पर हमसे कनेक्ट हो जाएं आप।
ताकि इन social media social media के जितने भी जो प्लेटफॉर्म्स हैं हम उससे ज़्यादा आपको यहाँ पर कंटेंट दे पाएँ, ठीक है। वहाँ पर नहीं हो पाता है बेसिकली। तो हम यहाँ पर टाइम डिवाइड कर करके, ठीक है, social media पर जितने भी जो आपको स्टफ अवेलेबल करा पाते हैं, नोटिफिकेशन दे पाते हैं, वो अवेलेबल कराते ही हैं बेसिकली। अच्छी चीज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं हम। पर्सनल कोई भी हमारा जो आप एडुकेटर हैं, आप चाहे उठा के देख लें, नहीं करता है, ठीक है, पर्सनली। और बिल्कुल भी रेयरली अगर करता हो तो बिल्कुल ही रेयरली रेयरली वो वहाँ पर एक्टिव होता है, ठीक है, क्योंकि सब यहाँ पर फोकस कर रखा है आपके ऊपर, हमारे ऊपर, ठीक है। जितना भी कंटेंट हम बना रहे हैं यहाँ पर, ये सब आपके लिए है। आप अच्छा कंटेंट देखें इसलिए हम मेहनत कर रहे हैं। आप अच्छा कंटेंट देखें, प्लीज़ मत देखें कुछ भी जो अननेसेसरी है, ठीक है, जो कि अपने लाइफ में बिल्कुल मैटर नहीं करता। ये चीज़ें मैटर करती हैं, इनको देखो, नॉलेज लो, जितनी नॉलेज हो उतनी नॉलेज लीजिए आप। इसके अलावा कोई अगर आपको मुझसे बात करनी हो कभी तो you can directly contact us. पहले तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता दें, कोई अगर आपको कोई भी इशू हो, कोई सजेशन हो आपका, तो कमेंट सेक्शन में हमको बता दें, ठीक है। और सब्सक्राइब कर दें एंड शेयर करें, लोगों को बताएं चैनल के बारे में, ठीक है, कि एक फ्री इनिशिएटिव भी चल रहा है और बहुत सारा मटेरियल आना बाकी है और वो आएगा सब्सक्रिप्शन बेस के साथ ही, ठीक है। डेफिनेटली हमको सजेशन चाहिए आपके, सजेस्ट करें और जो है आपको डेफिनेटली हम अवेलेबल कराएंगे, ठीक है। और प्लीज़ अभी मैं जाता हूँ आपको नेक्स्ट टाइम हम कुछ और बेटर लेकर के आएंगे आपके सजेशंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो बताना मुझे अगर आपको कुछ डिफरेंट चाहिए या फिर related to the this content चाहिए तो मुझे बताना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले समय, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day and keep study and keep gaining knowledge.